नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं next nine news. Rajasthan में इस वक्त सियासत तेज है। दरअसल कांग्रेस अध्यक्ष पद के चुनाव से Rajasthan की सियासत और भी तेज हो चुकी है। बीते लंबे वक्त से हम सभी देखते चले आ रहे हैं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट के दोनों ही गुटों के बीच और दोनों ही नेताओं के बीच किस तरीके से जंग छिड़ी रहती है मुख्यमंत्री पद के लिए। विधानसभा चुनाव साल दो हज़ार तेईस में होने वाले हैं और इन चुनाव से पहले यहां पर सियासत तेज हो चुकी है। दरअसल अशोक गहलोत Rajasthan की कमान को छोड़ना नहीं चाहते हैं और सचिन पायलट को स्वीकार नहीं करना चाहता है अशोक गहलोत का गुट। एक सौ दो विधायकों में से बानवे विधायक त्यागपत्र दे चुके हैं विधानसभा अध्यक्ष cp joshi को, और मुख्यमंत्री की दावेदारी के लिए यहां पर तमाम नाम चर्चा का विषय बने हुए हैं। ऐसे में यहां पर सवाल ये खड़े होते हैं कि आखिरकार सचिन पायलट का अगला बड़ा कदम क्या कुछ हो सकता है। सचिन पायलट को लेकर इस वक्त अटकलें तेज हैं कि कांग्रेस खेमे से अगर उन्हें मुख्यमंत्री बना दिया जाता है Rajasthan का, तो अशोक गहलोत के गुट के एक सौ दो विधायकों में से दो से तीन डिप्टी सी एम बनाए जाएंगे। अगर ऐसा नहीं होता है तो सचिन पायलट को प्रदेश अध्यक्ष एक बार फिर से बनाया जा सकता है। वहीं अगर ऐसा भी नहीं होता है तो सचिन पायलट को राष्ट्रीय महासचिव का पद दिया जा सकता है। लेकिन अगर सचिन पायलट को आ, अगर यहाँ पर कोई भी पद नहीं दिया जाता है, गांधी परिवार अपने वादे के मुताबिक यहाँ पर अहम फैसला नहीं लेता है सचिन पायलट के समर्थन में, तो क्या सचिन पायलट के बगावती सुर देखने को मिल सकते हैं? क्योंकि इस वक्त सचिन पायलट को साफ तौर पर ऑफर मिल रहा है बीजेपी की तरफ से। भारतीय जनता पार्टी ने अब तक चेहरा उजागर नहीं किया है। पीएम नरेंद्र मोदी के चेहरे पर Rajasthan में विधानसभा चुनाव लड़े जाएंगे। ऐसे में यहाँ पर सचिन पायलट के लिए यहाँ तमाम बीजेपी नेताओं ने खुलकर अपनी बात रखी है। जी हां, आपको बताना चाहेंगे कि अगर सचिन पायलट बीजेपी की तरफ रुख नहीं करते हैं तो क्या वह आम आदमी पार्टी की तरफ रुख करेंगे? क्योंकि आम आदमी पार्टी भी एक्टिव है Rajasthan में और अब सात से आठ अक्टूबर को दिल्ली के मुख्यमंत्री आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक arvind kejriwal Rajasthan के दौरे पर नजर आएंगे। ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर अशोक गहलोत और सचिन पायलट को लेकर यहाँ पर उन्होंने तमाम बातें भी कही। लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि किस तरीके से बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया ने भी अपनी बात रखी जब उनसे पूछा गया सचिन पायलट की बीजेपी में शामिल होने का सवाल। उन्होंने कहा, फिलहाल ऐसा कुछ नहीं है, ये लोग आपसी झगड़े में Rajasthan का नुकसान कर रहे हैं। वहीं उनके अलावा यहाँ पर कई ऐसे नेता हैं जो साफ तौर पर सचिन पायलट को आमंत्रित करते हुए दिखाई दिए हैं। दरअसल आपको बता दें कि विधायक कालीचरण सर्राफ ने बड़ा बयान दिया सचिन पायलट के लिए। बीते कल ही उन्होंने बता दिया कि यहां पर सचिन पायलट को लेकर उन्होंने कह दिया कि अगर घर बैठे लक्ष्मी आए तो उसे ठुकराना नहीं चाहिए। मालवीय नगर से विधायक हैं और साफ तौर पर उन्होंने एक तरीके से सचिन पायलट के समर्थन में अपनी बात रखी। वहीं इनके अलावा यहाँ पर कई महिला नेता हैं जो बीजेपी में हैं और सचिन पायलट को समर्थन देती हुई नजर आ रही हैं, जैसे कि हाल ही में बयान दिया सांसद रंजिता कोहली ने। और इन सबसे हटकर अगर बात की जाए आम आदमी पार्टी के बारे में, तो आम आदमी पार्टी को पूरा पूरा फायदा मिल सकता है अशोक गहलोत और सचिन रिपीट अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच के झगड़े के बीच। दरअसल arvind kejriwal की पार्टी को कांग्रेस के झगड़े का पहला और बड़ा फायदा गुजरात के विधानसभा चुनाव में हो सकता है, जहां पर वह पूरा दमखम दिखा रहे हैं। अशोक गहलोत वरिष्ठ पर्यवेक्षक बना दिए गए हैं और सचिन पायलट को पर्यवेक्षक बनाया गया है हिमाचल प्रदेश का। ऐसे में यहां पर arvind kejriwal ने अपनी बात रखी कि कांग्रेस अपना घर नहीं संभाल पा रही है। गुजरात के एक सफाई कर्मचारी को अपने घर पर आमंत्रित करने वाले arvind kejriwal ने कहा कि अपना घर नहीं संभाल पा रहे हैं। एक तरह से देखा जाए तो दोनों ही पार्टी जोड़ तोड़ की राजनीति करती है। वहीं उन्होंने कह दिया कि कोई पार्टी ये नहीं कहती कि हमें वोट दो, हम आपके बच्चों के लिए स्कूल बना देंगे। और इसके अलावा भी arvind kejriwal ने तरह तरह की बातें रखी। आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी की तरफ से बीते कुछ महीनों पहले ऐलान किया गया था कि इस बार Rajasthan में आम आदमी पार्टी का चेहरा होगा, यानी कि मुख्यमंत्री आम आदमी पार्टी का बनेगा। सचिन पायलट एक लोकप्रिय चेहरा है Rajasthan में, युवा नेता हैं, अनुभवी भी हैं और यहाँ पर सचिन पायलट को लेकर लगातार मांग की जा रही है। क्या बीजेपी यहाँ पर पूरी तरीके से फायदा उठाने के लिए पूरी तरीके से तैयार है? तो कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी की तरफ से भी यहाँ पर उन्हें ऑफर मिल सकता है। क्या वाकई में सचिन पायलट का स्वागत किया जा सकता है आम आदमी पार्टी में? ये वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा। फिलहाल देखा जाए आम आदमी पार्टी लगातार गुजरात के विधानसभा चुनाव में एक्टिव है और दूसरी ही तरफ Rajasthan की तरफ अब रुख करने जा रहे हैं केजरीवाल। ऐसे में दिलचस्प होने वाला है कि सचिन पायलट को अब आम आदमी पार्टी की तरफ से वो ऑफर मिलेगा या फिर नहीं। इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए next nine news.